हाय फ्रेंड्स, मैं विवेक सिंह राजपूत आप सभी का स्वागत अभिनंदन करता हूं अपने इस VSR ADDA channel पे। तो दोस्तों, आप सभी को सोमवार की पहली सोमवार की हार्दिक शुभकामनाएं। बाबा भोलेनाथ आप सभी पे कृपा बना कर रखे कि आप जिंदगी में बहुत तरक्की करें और जिनका जोड़ा ना लगा हो उनका भी जोड़ा लग जाए। तो चलिए आज का हम Current Affairs का सेशन स्टार्ट करते हैं। और मैं बता दूं ये सेशन बहुत लाजवाब होने वाला है, तो प्लीज बीच में वीडियो छोड़कर मत जाना। अगर अभी आपको जाना है तो शुरुआत में ही आप छोड़ दो, मत देखो वीडियो पूरा, ऐसा आपको लगेगा कि टाइम वेस्ट हो गया, ठीक है। लेकिन अगर आप देख रहे हो तो पूरा वीडियो देखना। क्यों मैं बोल रहा हूं कि पूरा वीडियो देखोगे ना तो आज बहुत ही बेहतरीन सेशन होगा, आप खुद ही बोलोगे कि हाँ सर सही बोले थे, बेहतरीन होने वाला। तो चलिए आज का हम पहला सवाल लेते हैं कि यूपीएससी के अध्यक्ष कौन थे जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। पूछ रहा है कि यूपीएससी के जो पहले जो अध्यक्ष थे उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया, कौन है सर? तो वो है आपके मनोज सोनी। कौन है सर? मनोज सोनी जी हैं, वो अपने पद से क्या किए हैं सर? इस्तीफा दे दिए हैं। अब हम थोड़ा इनके बारे में डिटेल से देख लेते हैं कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि साहब इस्तीफा दे दिए, इसके पीछे रीजन है, तो थोड़ा देखते हैं। थोड़ा सा यूपीएससी के बारे में बात करूं, प्रमुख आयोग के अध्यक्ष, राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष कौन बनी है? रेखा शर्मा, वो नौवें अध्यक्ष है, ठीक है। और कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष कौन बने हैं? राकेश रंजन बने हैं। सातवें वेतन आयोग के अध्यक्ष कौन है? अशोक कुमार माथुर है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? रवनीत कौर है। केंद्रीय विद्युत विनियामक आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो ये विष्णु बरुआ जी हैं, ठीक है। WFI wrestling federation of India athlete के आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो नरसिंह यादव है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष कौन है? एम जगदीश कुमार हैं। भारतीय परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर अजीत कुमार मोहंती हैं। राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो प्रियंका प्रियांक कानूनगो है। यूपीएससी के अध्यक्ष मनोज सोनी ने इस्तीफा दे दिया। उनका कार्यकाल 2009 में समाप्त होने वाला था, 2029 में समाप्त होने वाला था। उन्होंने 2023 में यूपीएससी अध्यक्ष के रूप में शपथ ली थी। अब मैं बात करता हूं यूपीएससी बोले तो यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, भारतीय संघ लोक सेवा आयोग, एक संविधानिक संवैधानिक निकाय है। इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1926 को हुई थी और ये अनुच्छेद 308 से अनुच्छेद 23 के अंतर्गत यूपीएससी का उल्लेख किया गया। कहां पे सर? तो भारत के संविधान में। इसमें एक अध्यक्ष व 10 सदस्य होते हैं। टोटल क्या सर? तो एक अध्यक्ष होते हैं और 10 इसके सदस्य होते हैं। और अध्यक्ष की जो कार्यकाल होती है वो 6 वर्ष की होती है। अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल 6 वर्ष तथा उम्र 65 वर्ष की आयु तक के लिए। अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है सर? तो राष्ट्रपति के द्वारा ये नियुक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट है केंद्रीय खान मंत्री।
खान तो नहीं, इसको खनन कर लो आप। केंद्रीय खनन मंत्री जी किशन रेड्डी ने राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र का शुभारंभ कहाँ किया है सर? तो आपका कोलकाता में किए हैं। कहाँ पे किए हैं सर? तो आपका कोलकाता में किए हैं। चौसठवीं अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन 150 परिषद की बैठक 2024 मई में हुई। नाम कमाता प्रतियोगिता का आयोजन कहाँ हुआ सर? तो बेंगलुरु में हुआ है। भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का निर्माण कहाँ हुआ है सर? तो ये आपका चेन्नई के पास हुआ है सर, चेन्नई के पास मादेरू में हुआ है। मदुरई जिसको बोलते हैं, एक्चुअल में मदुरई है ये, मदुरई में हुआ है ये। अब थोड़ा सा देख लेते हैं, केंद्रीय खनन मंत्री जी किशन रेड्डी ने कोलकाता में राष्ट्रीय भूस्खलन पूर्वानुमान केंद्र बोले तो नेशनल लैंडस्लाइड फोरकास्टिंग सेंटर का शुभारंभ किया है। भू संकेत वेब पोर्टल और भूस्खलन मोबाइल ऐप का भी शुभारंभ किया है। भूस्खलन पूर्वानुमान प्रणाली 2030 तक पूरे भारत में उपलब्ध कर दी जाएगी। और ये भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण बोले तो जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है, इसकी स्थापना कब हुई थी सर? तो अठारह सौ इक्यानवे में हुई थी। भारत की एक ये क्या है सर? तो एक वैज्ञानिक एजेंसी है। ये क्या है सर? भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण क्या है? तो एक वैज्ञानिक एजेंसी है। इसका उद्देश्य भारत के जियोलॉजिकल सर्वे और अध्ययन करना है। इसका मुख्यालय कहाँ पे है सर? तो कोलकाता, वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में है। महत्वपूर्ण Current Affairs देख लेते हैं कि मॉरिशस में पहला विदेशी जन औषधि केंद्र खोला गया है। दुनिया का सबसे बड़ा convention centre Yashobhoomi convention centre कहाँ पे खोला गया है सर? तो आपका दिल्ली में खोला गया है। वाराणसी में दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर स्ववेद महामंदिर का उद्घाटन किया गया है। भारतीय तट रक्षक बल ने, जिसको इंडियन कोस्ट गार्ड बोलते हैं, ने तमिलनाडु के मंडपम में जलीय केंद्र का उद्घाटन किया। अहमदाबाद में इन स्पेस ने किया सैटेलाइट और सैटेलाइट पेलोड तकनीक केंद्र का उद्घाटन। भारतीय नौसेना के लिए डीआरडीओ द्वारा केरल के इडुक्की में अंतरिक्ष प्रशिक्षण केंद्र का उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट है कि यूरो स्पोर्ट्स इंडिया ने भारत में मोटो जीपी के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो फोटो देख के यहाँ बता सकते हैं कौन है सर? तो शिखर धवन को नियुक्त किया है। यूरो स्पोर्ट्स इंडिया ने भारत के क्रिकेटर शिखर धवन को मोटो जीपी के लिए ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। धवन यूरोस्पेस यूरो स्पोर्ट इंडिया के नवीनतम अभियान फेस फेस कर रेस, कौन सा सर? फेस कर रेस में मुख्य भूमिका, फेस कर रेस कर में मुख्य भूमिका निभाएंगे। यूरो स्पोर्ट एक टेलीविजन स्पोर्ट्स चैनल है। एक कब से ब्रांड एम्बेसडर है? तो 2024 से। फिट इंडिया मूवमेंट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? नरेंद्र कुमार यादव। पंजाब का स्टेट आइकन लोकसभा चुनाव हेतु शुभमन गिल है। बोट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? रणवीर सिंह है। लोकसभा चुनाव 2024 चुनाव आयोग द्वारा कौन है सर? तो ये आयुष्मान खुराना है। इसके ब्रांड एम्बेसडर लोकसभा चुनाव 2024 चुनाव आयोग के द्वारा ब्रांड एम्बेसडर कौन थे? आयुष्मान खुराना थे। अब थोड़ा देखते हैं प्यूमा इंडिया के कौन है सर? प्यूमा इंडिया की बात करूं तो रियान पराग और नीतीश कुमार रेड्डी इसके ब्रांड एम्बेसडर हैं। पीवी सिंधु किसके हैं सर? तो तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर। एसबीआई के ब्रांड एम्बेसडर कौन है सर? महेंद्र सिंह धोनी। सिट्रोएन के इंडिया के कौन है? तो सर महेंद्र सिंह धोनी। स्पेस इंडिया के कौन है? संजना सांघी। स्लाइस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? नयनतारा। एवे रेडी एवं स्पीड पेट्रोल के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? नीरज चोपड़ा। राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन चुनाव आयोग के कौन है सर? शीतल देवी हैं। अगला सवाल है, मुस्लिम विवाह और तलाक पंजीकरण अधिनियम 1935 को किस राज्य सरकार ने निरस्त कर दिया है? किसने इसको निरस्त कर दिया है सर? तो मध्य प्रदेश ने निरस्त कर दिया है। अगला सवाल है, पीएम स्वनिधि योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन बना है सर? तो वो है आपका तेलंगाना। तमिलनाडु नहीं है सर, यहाँ पे मैं ऑप्शन लिख देता हूं, ये है आपका तेलंगाना। तेलंगाना बना है जो सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य बना है किसमें? पीएम स्वनिधि योजना में। ठीक है, तो राइट आंसर आपका तेलंगाना हो जाएगा। ये सब कुछ जो है आपका राष्ट्रीय उद्यान का नाम है, जैसे असम के राष्ट्रीय उद्यान हो गया, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान हो गया, मानस राष्ट्रीय उद्यान हो गया, डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान हो गया, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान हो गया, ओरंग राष्ट्रीय उद्यान हो गया, देहिक पटकाई राष्ट्रीय उद्यान हो गया, राय मोना राष्ट्रीय उद्यान हो गया। मध्य प्रदेश पीएम स्वनिधि योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य है। सॉरी, इसका जो राइट आंसर है, मिस्टेक हो गया था, इसका जो राइट आंसर है वो आपका मध्य प्रदेश है। 2020 में कोविड 19 महामारी के दौरान नरेंद्र मोदी ने सरकार ने शहरी सड़क विक्रेताओं के लिए माइक्रो क्रेडिट योजना शुरू की, जिसमें पचास हजार रुपये तक का ऋण उपलब्ध कराया गया है। मध्य प्रदेश के बाद असम को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य नवाचार और सर्वोत्तम अभ्यास पुरस्कार श्रेणी में दूसरा स्थान दिया गया है। सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले शहरी स्थानीय निकायों 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में ऋण प्रदर्शन श्रेणी में पहले नंबर पर दिल्ली नगर निगम है, दूसरे पे बृहत बेंगलुरु महानगर पालिका है, तीसरे पे अहमदाबाद नगर निगम है।
रिपोर्ट और रैंकिंग की अगर बात करें तो टाटा ग्रुप भारत का सबसे मूल्यवान ब्रांड बना है। दुनिया में भारत तीसरा सबसे बड़ा घरेलू एयरलाइन बाजार बना है। विराट कोहली भारत के सबसे मूल्यवान सेलिब्रिटी ब्रांड बने हैं, जिनका ब्रांड मिलियन है दो सौ सत्ताईस दशमलव नौ डॉलर मिलियन में है ये। ए चार कंसल्टेंसी मर्सर की रिपोर्ट के अनुसार प्रवासियों के लिए भारत का सबसे महंगा शहर कौन बना है सर? तो आपका मुंबई बना है। और अगर ये शहर की बात किया भारत में, ठीक है, अगर प्रवासियों से बोले कि अगर विदेश में, विदेश में कौन सा बना है तो वो आपका सर सिंगापुर बना है। कौन बना है सर? सिंगापुर बना है। बोलेगा कि ठीक है, सबसे ये सिंगापुर बना है। राजीव गांधी सिविल अभय हस्तम योजना किस राज्य में शुरू करी गई है, कहां पे करी गई है सर? तो ये आपका तेलंगाना में की गई है, तेलंगाना में की गई है। कहां पे की गई है सर? तो आपका तेलंगाना में की गई है। रिपोर्ट और रैंकिंग की अगर हम बात करें तो वैदिक शांति सूचकांक 2024 में आइसलैंड पहले स्थान पर है और भारत को 116वें स्थान पर है। भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा नाइट्रस ऑक्साइड उत्सर्जक, उत्सर्जक देश है और पहले स्थान पर चीन है। पहले पर कौन है? चीन है। दूसरे पर कौन है? आपका अपना भारत है। The Lancet planetary health journal में प्रकाशित एक अध्ययन के अनुसार भारत में हर साल वायु प्रदूषण से तैंतीस हजार लोग मरते हैं। संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशन की किस जनसंख्या संभावना रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या दो सौ बासठ तक, दो हजार बासठ तक 1.70 मिलियन तक पहुंचने की संभावना है। संयुक्त यूएन की जो रिपोर्ट है जनसंख्या वाला, उसमें यह बोला है कि दो हजार बासठ तक, यूएन ने बताया कि दो हजार बासठ तक जो भारत का जो जनसंख्या है वो 1.7 मिलियन तक पहुंच जाएगा। ठीक है, IT सक्षम युवा योजना कहां पे शुरू हुआ है सर? तो ये आपका हरियाणा में हुआ है। तमिलनाडु ने विगत तमामा योजना शुरू की है। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान कहां पे शुरू हुआ है सर? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में हुआ है। तेलंगाना के शिवम सीएम जो है रेवंत रेड्डी द्वारा राजीव गांधी सिविल अभ्यस्त योजना का शुभारंभ किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा में उत्तीर्ण उम्मीदवारों को उनकी तैयारी के लिए है, जिसमें उनको एक लाख मिलेंगे। तेलंगाना करंट अफेयर की अगर मैं बात करूं तो थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। इद्दी रामा आवास योजना कहाँ शुरू किया गया? तेलंगाना में। एक मुसत योजना कहाँ शुरू किया गया? तेलंगाना सरकार के द्वारा। जनजातीय उत्सव सम्मक्का सरलम्मा जतारा कहाँ पे शुरू हुआ है? तेलंगाना में हुआ है। गृह ज्योति योजना कहाँ पे शुरू हुआ है? तेलंगाना में हुआ है। प्रजा पालन कार्यक्रम कहाँ पे शुरू हुआ है? तो सर तेलंगाना सरकार के द्वारा शुरू हुआ है।
अगला है आपके सामने कि पाई सन्नी कटन दिवस 2024 कब मनाया गया है? पाई सन्नी कटन दिवस कब मनाया गया है सर? तो ये आपका 22 जुलाई को मनाया गया है। कब मनाया गया है सर? तो ये आपका 22 जुलाई को मनाया जाएगा। आज ही है, आज तो 22 जुलाई है, आज ही मनाया जाएगा ये, ठीक है। तो थोड़ा सा एक शेरो शायरी में मार देता हूं कि सुना भी कुछ नहीं, कहा भी कुछ नहीं, पर ऐसे बिखरे हैं जिंदगी की कसम कसमें कि टूटा भी कुछ नहीं और बचा भी कुछ नहीं, टूटा भी कुछ नहीं और बचा भी कुछ नहीं। तो चलिए अगला सवाल हम लेते हैं। और सवाल लेने से पहले मैं आपको बता दूं कि कुछ जुलाई माह के प्रमुख दिवस मैं बता देता हूं। एक जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस, सीए दिवस मनाया जाता है। एक जुलाई को भारतीय स्टेट बैंक का स्थापना दिवस भी है। एक जुलाई को माल और सेवा पर जीएसटी दिवस मनाया जाता है। एक जुलाई को राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस, दो जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस, फिर दो जुलाई को विश्व यूएफओ दिवस, तीन जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस और चार जुलाई को यूएसए का स्वतंत्रता दिवस और बारह जुलाई को क्या है सर? तो बारह जुलाई को मलाला दिवस, मलाला, यूसुफ मलाला के ऊपर जो मनाया जाता है। अठारह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस, बीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस, बाईस जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस, बाईस जुलाई को पीआई सन्नी कटन दिवस, तेईस जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस, फिर तेईस जुलाई को बाल गंगाधर तिलक जयंती, तेईस जुलाई को चंद्रशेखर आजाद जयंती, छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस और सत्ताईस जुलाई को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल स्थापना दिवस मनाया जाता है हर साल। सात जुलाई को विश्व किवहिली भाषा दिवस, दस जुलाई को नेशनल फिश फार्मर्स डे, बारह जुलाई को विश्व पेपर बैग दिवस, पंद्रह जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस, सत्रह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस, अठारह जुलाई को विश्व हेपेटाइटिस दिवस, अट्ठाईस जुलाई को विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस, उनतीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस। ये थे पूरे दिन आपके। चलिए अगला है कि हाल ही में किस कोर्ट में हाइब्रिड कोर्ट रूम का उद्घाटन किया गया? हाइब्रिड कोर्ट रूम कहां पे सर? तो है आपका दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में। कहां पे सर? तो दिल्ली के तीस हजारी कोर्ट में। दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में हाइब्रिड कोर्ट रूम का उद्घाटन किया गया है। इसे हाइब्रिड इसलिए कहा गया है क्योंकि यहाँ कामकाज पहले की तरह हाथों से तो होगा, साथ ही साथ इसमें एआई को शामिल कर लिया गया है। एआई को शामिल कर लिया गया है। इंपॉर्टेंट Current Affairs देख लेते हैं कि केरल ने अपने स्कूली पाठ्यक्रमों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एकीकृत करके एक पहल की शुरुआत करी है। हनुमान एआई चैटबॉट को कितनी भाषाओं के साथ लॉन्च किया गया है? थोड़ा आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना इसका। डीडी किसान ने एआई एंकर लॉन्च किए कृषि और भूमि। ओपन एआई का dish machine learning based chatbot chat GPT है।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने army chief general Upendra Dwivedi और नौसेना चीफ एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी को परम विशिष्ट सेवा में पदक से सम्मानित किया है। शस्त्र बलों शस्त्र बलों और तट रक्षक बल के चौरानवे कर्मियों को विशिष्ट सेवा पद से नवाजा गया है। Lieutenant general M V Rachindra Kumar, Sachindra Kumar और lieutenant general N S Raja Subramani को भी परम विशिष्ट सम्मान मिला है। राष्ट्रपति ने 31 परम विशिष्ट सेवा पदक उत्तम युद्ध सेवा मेडल दिए हैं। अगला सवाल है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सशस्त्र बलों और भारतीय तटरक्षक बल के कितने कर्मियों को विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया है? तो टोटल आपका चौरानवे है। इसमें से मैं आपको एक एक बता देता हूं, जिसमें 31 को मिला है क्या, पीवीएसएम परम विशिष्ट सेवा मेडल मिला है। चार को जो है वो आपका उत्तम यूवीएसएम, उत्तम ये जो होता है युद्ध यूवाईएसएम उत्तम युद्ध सेवा मेडल मिला है चार को, ठीक है। और दो को, दो को जो मिला है वो मिला है आपका सर बार टू, बार टू वीएसएम, वीएसएम मिला है, विशेष सेवा मेडल मिला है। और संतावन को, संतावन लोग को मिला है विशिष्ट सेवा मेडल मिला है, ठीक है। चलिए, और आज का ये आखिरी सवाल है कि नासा ने किस ग्रह पर सल्फर की खोज करी है? किस ग्रह पर करी है सर? तो आपका मंगल ग्रह पर करी है। कहां पे करी है सर? मंगल ग्रह पे करी है। अमेरिकी space agency National Aeronautics and Space Administration ने मार्स पर सल्फर मिलने की घोषणा करी है। नासा के मार्स क्यूरियोसिटी रोवर ने सल्फर की खोज की है। यह पहली बार है जब मार्स पर सल्फर अपने सज रूप में मिला है। रोवर क्यूरियोसिटी मार्स पर लेबोरेटरी है, भेजी है, भेजी गई चलती फिरती रोवर क्यूरियोसिटी को 26 नवंबर 2011 को लॉन्च किया गया था, ठीक है। तो ये था सर आपका आज का Current Affairs. वैसे बच्चे जिनको फ्री में पीडीएफ चाहिए, आपको फ्री में अगर पीडीएफ चाहिए तो आप कुछ मत करें, VSR ADDA हमारा एप्लीकेशन है। आपको क्या करना है कि आपको गूगल प्ले स्टोर से, कहां से सर, तो आपको गूगल प्ले स्टोर से जाना है। इसको क्या करना है सर, डाउनलोड कर लेना है। वहां पर आपको daily current affair by Vivek sir करके मिलेगा, आप वहां से जाके ये ले सकते हैं, ठीक है। तो ये था सर आज का आपका Current Affairs. और मैं आपको बता दूं चलते चलते कि जिंदा इंसान को गिराने में और मरे हुए इंसान को उठाने में गजब की एकता दिखाते हैं लोग। अगर आप जिंदगी में बढ़ रहे हो या आप पीछे चल रहे हो तो लोग से बिल्कुल नहीं डरना। क्यों नहीं डरना इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जिंदा लोग को गिराने में और मरे हुए इंसान को उठाने में गजब की एकता दिखाते हैं लोग, ठीक है। और जो मेरा सबसे फेवरेट लाइन है हमेशा याद रखना कि तूफान आना भी जरूरी होता है जिंदगी में।
तूफान आना भी जरूरी होता है जिंदगी में, तभी पता चलता है कि कौन हाथ पकड़ता है और कौन साथ छोड़ता है, कौन हाथ पकड़ता है, कौन साथ छोड़ता है। तो चलिए हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, keep signing off, जय हिंद।